हेलो एवरीवन, आज हम लोग करेंगे लेसन सेवन कलम या तलवार के प्रश्न उत्तर। क्वेश्चन नंबर वन, पाठ को ध्यान में रखते हुए बताइए कि आप कलम या तलवार में से किसे चुनना चाहेंगे, कारण सहित उत्तर दें। उत्तर, पाठ के आधार पर हमें कलम ज़्यादा भरोसेमंद लगती है। कलम से निकले शब्द चिंगारी बनकर विचारों को बदल देते हैं। बड़ी बड़ी हस्तियाँ धाराशाही हो जाती हैं। धराशायी यानी कि ख़त्म हो जाती हैं। कलम दिल और दिमाग दोनों में आग लगा देती है, इसलिए हम कलम को चुनना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर टू, कविता में कलम को महत्वपूर्ण बताने के पक्ष में क्या क्या तर्क दिए गए हैं? उत्तर, कविता में कलम को महत्वपूर्ण बनाने के पक्ष में निम्नांकित तर्क दिए गए हैं। पहला तर्क है, कलम मनोभाव को उच्च करती है, यानी कि ऊंचा बनाती है हमारे मन के भावों को। कलम देशभक्ति का भाव जगाने वाली शक्ति है। तीसरा, यह दिल एवं दिमाग में आग लगा देती है। चौथा, यह विचारों के अंगारे पैदा करती है। फिफ्थ, कलम शोषण को पहचानती है, अतः उसके विरोध में प्रतिवाद करने का भी दम रखती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, कविता में कलम और तलवार शब्द का क्या आशय है? आंसर, कविता में कलम का आशय मानसिक शक्ति से है तथा तलवार का आशय शारीरिक बल से है। क्वेश्चन नंबर फोर, विचारों के जलते अंगारे का क्या भाव है? उत्तर, कलम विचार एवं तर्क रूपी अग्नि पैदा करती है। कलम से लिखी रचना में विचारों को झकझोर देने की ताकत होती है। इसे पढ़कर दिमाग में कुव्यवस्था के प्रति असंतोष उत्पन्न होता है, यानी कि जो व्यवस्था कुव्यवस्था होती है, यानी कि गलत व्यवस्था होती है, तो क, जब कलम से कुछ लिखा जाता है तो उसे पढ़कर हमारे दिमाग को यह बात समझ आती है और हम में असंतोष पैदा करती है और वही चीज़ बदलाव लेकर आती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, अक्षर की तुलना चिंगारी से क्यों की गई है? उत्तर, कलम साधने वाले बुद्धिजीवी होते हैं, यानी कि जो लिखने पढ़ने वाले होते हैं उनमें समझ बुद्धि होती है। यह वर्ग सही एवं गलत को पहचानता है। जब कलम व्यवस्था के विरुद्ध लिखने लगती है तो पढ़ने वाले के दिमाग में चिंगारी के रूप में पूछती है। यानी कि जब हमारी व्यवस्था ठीक ना हो, जैसे देश की व्यवस्था या हमारे सोसाइटी की व्यवस्था, तो जब उसके विरुद्ध लिखा जाता है तो हर एक इंसान जो कि उसे पढ़ता है उसके दिमाग में यह चीज़ें चिंगारी की तरह पूछती हैं, यानी पलती हैं। तब महाविस्फोट होता है और कुव्यवस्था भयानक विस्फोट में स्वाहा हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कैसे व्यक्ति को तलवार की आवश्यकता नहीं होती है? आंसर, बुद्धिजीवी व्यक्ति को तलवार की आवश्यकता नहीं होती है। बुद्धिजीवी यानी कि जिसमें समझ बुद्धि हो, पढ़ा लिखा हो, उसके लिए उसकी कलम ही चिंगारी रचने वाली छड़ी होती है। यानी कि जो काम जिन्हें समझ नहीं होती वो तलवार से करते हैं, जो बुद्धिजीवी होते हैं, समझदार होते हैं, वही काम उनके लिए उनकी कलम कर देती है। क्वेश्चन नंबर सेवन, तलवार कब जरूरी हो जाती है? आंसर, जहाँ असत्य सत्य का गला घोंटे वहाँ तलवार बहुत जरूरी हो जाती है। ऐसे शत्रु जिन पर कलम की ताकत काम नहीं, सॉरी यहाँ काम होगा, क को आ फिर म, काम, काम नहीं करती है, वहाँ तलवार से काम लेना आवश्यक हो जाता है। तो जहाँ पे कलम, वहाँ पे जैसे कि बहुत ही गलत लोग होते हैं जिनको बात बोलो तो भी नहीं समझ आती, तो वहाँ पे तलवार की ही ज़रूरत होती है। अब हम करेंगे पाठ से आगे। क्वेश्चन वन, कहा जाता है बुद्धिस्व बल तत्स्य, आप इस विचार को सही मानते हैं या गलत? अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दीजिए। आंसर, मैं इस विचार से सहमत हूँ कि जिनके पास बुद्धि होता होती है, सॉरी यहाँ पे होती है होगा, बल भी उसी के पास होता है, क्योंकि बुद्धिमान मनुष्य दुर्बल होते हुए भी अपने से कई गुना बलशाली मनुष्य को भी अपने अधीन कर लेता है। जैसे कि एक साधारण महावत हाथी जैसे विशाल जीव को अपने वश में कर लेता है। क्वेश्चन नंबर टू, क्या आपने कभी कमजोर प्राणी या व्यक्ति को अपने से मजबूत को पछाड़ते हुए देखा है? पाठ के संदर्भ को ध्यान में रखते हुए चर्चा कीजिए।
आंसर, हाँ, हाँ के बाद कॉमा होगा। हाँ, बुद्धिमान व्यक्ति बलशाली को मात दे देता है। मात यानी हरा देना। हाथी जैसे बलशाली को चींटी परेशान कर देती है। और एक कहानी थी बच्चों, आप वो भी लिख सकते हैं। जब एक छोटा सा खरगोश अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करता है और उस खूंखार शेर को जो कि जंगल के सारे जीवों को खा जाता था, वो उसे मरने पे, कुएँ के अंदर कूद के मरने पे मजबूर कर देता है। तो यहाँ पे जो खरगोश था बड़ा ही कमज़ोर था और शेर बड़ा ही बलशाली था, फिर भी खरगोश ने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया और बलवान शेर को उसने ख़त्म कर दिया। क्वेश्चन नंबर थ्री, कई बार आपने देखा होगा कि तन में शक्ति कम होने पर भी चींटियाँ खुद से, यहाँ पे द होगा, खुद, खुद से कई गुना बड़े जीव जंतुओं को खींच कर ले जाती है। इससे आपको क्या शिक्षा मिलती है? आंसर, चींटियाँ खुद से बड़े जीवों को इसलिए खींच कर ले जाती हैं क्योंकि वह समूह में काम करती हैं। समूह में मतलब ग्रुप में, एकजुट होकर। संगठन में काम करने से ताकत मिलती है जिससे कि हम जीवन में सफल हो सकते हैं। अब हम करेंगे अनुमान और कल्पना। क्वेश्चन नंबर वन, कलम देश की बड़ी शक्ति है। इस पंक्ति को ध्यान में रखते हुए मैं कलम हूँ शीर्षक पर अपने विचार लिखें। आंसर, यह पंक्ति कलम देश की बड़ी शक्ति है बिल्कुल सच है, क्योंकि हर अच्छे और बुरे दौर में कलम ही देश का सच्चा साथी होता है। कलम से लिखी हुई हर बात, हर क्रांतिकारी बात लोगों के मन में बस जाती है। जब हमारा देश परतंत्र था यानी कि गुलाम था, तब भी क्रांतिकारी विचार देशवासियों को देश का भविष्य बदलने और स्वतंत्रता प्राप्त करने में इसने एक बड़ी योगदान दिया, यानी कि कलम ने। यह देखने में छोटा होता है पर इसका योगदान बहुत ऊंचा है। यह बिना रक्त बहाए बहुत बड़े बड़े बदलाव की शक्ति, बदलाव करने की शक्ति रखता है। क्वेश्चन टू, यदि कलम का आविष्कार नहीं होता तो क्या होता? आंसर, यदि कलम, यहाँ पे आ का मात्रा नहीं होगा, आप कलम लिखिएगा, कलम, कलम, यहाँ पे भी आ का मात्रा नहीं होगा। यदि कलम का आविष्कार नहीं होता तो हम कभी भी अपने विचारों को लिखकर प्रकट नहीं कर पाते। संपूर्ण मानव जाति मूर्ख और अनपढ़ बनी रह जाती। लोग अपने शत्रु शत्रु के प्रति हिंसक बने रहते और अपने शत्रु के खिलाफ शस्त्र उठाते रहते।
यहाँ पे आ की मात्रा नहीं होगी, शस्त्र उठाते रहते। इस दुनिया में कभी भी शांति नहीं होती और मानव जाति का विकास नहीं होता। नंबर थ्री, मान लीजिए कि कलम और तलवार की आपस में भेंट होती है। भेंट यानी मुलाकात। आपसी बातचीत में दोनों एक दूसरे से स्वयं को श्रेष्ठ सिद्ध करने की कोशिश करते हैं, यानी कि वह अपने आप को एक दूसरे से बेहतर बता बताने की कोशिश करते हैं। दोनों के बीच किस प्रकार का वार्तालाप हुआ होगा, संवाद के रूप में लिखिए। तलवार, कलम कैसे हो? तुम तो बड़े छोटे हो। कलम, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं भले ही छोटा हूँ पर मैं काम बहुत बड़े बड़े करता हूँ। तलवार, बड़ी बड़ी बातें करने से क्या होता है? फिर कलम आगे कहता है, कलम, मैं केवल बातें ही नहीं करता बल्कि बहुत बड़े बड़े कार्य भी करता हूँ। तलवार, पर मेरे से ज़्यादा ताकतवर नहीं हो। कलम, आज की दुनिया में मेरे ही चलते शांति बनी हुई है। तलवार, वह कैसे? तो अब ये वार्तालाप आगे बढ़ती जाएगी। जैसे कलम कहेगा क्योंकि मैं ही अपने जरिए लिखता हूँ कि शांति कितनी ज़रूरी है। फिर तलवार समझेगा कि हाँ ये बात बिल्कुल कलम ठीक कह रहा है। फिर दोनों का ये तर्क बंद भी हो जाएगा, या फिर आप अपने हिसाब से भी ये कन्वर्सेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। अब हम करेंगे निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ ज्ञात कीजिए और मुहावरों से सार्थक वा, वाक्य बनाइए। पहला है आग में कूदना, साहस दिखाना। रवि गांव को डाकुओं से बचाने के लिए आग में कूद गया। नंबर टू, कलम तोड़ना, बहुत अच्छा लिखना। राम ने परीक्षा में कलम तोड़कर लिखा है। नंबर थ्री, दिमाग खाना, समय बर्बाद करना। शाम जब भी मेरे पास आता है मेरा दिमाग खाता है। नंबर फोर, लहू सूखना, साहस खत्म हो जाना। शेर को देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे कि मेरा लहू सूख गया हो। नंबर फाइव, मन में ठानना, संकल्प करना। सीमा ने बहुत अच्छे से पढ़ाई करने की मन में ठान ली है। नंबर सिक्स, मैदान मारना, जीत लेना। भारत ने पाकिस्तान को क्रिकेट में हराकर मैदान मार लिया। तो बच्चों ये था आपका लेसन सेवन, कलम और तलवार। बाकी के सारे लेसन्स के क्वेश्चन आंसर्स के लिए, उनके एक्सप्लेनेशन के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स के संग। Thank you very much everyone, bye bye.